क्या वाकई झारखंड मुक्ति मोर्चा Podaiyahat की सीट पर अपनी दावेदारी कर रही है, यह जानते हुए कि प्रदीप यादव यहां से कांग्रेस के टिकट पर संभावित दावेदार उम्मीदवार दोनों हो सकते हैं?
कार्यकर्ता यहाँ लड़ने के लिए तैयार है और लड़ने की पूरी तैयारी जो होती है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के संगठन ने कर लिया है। प्रदीप जी जैसे दबंग नेता को वो छोड़ देंगे, अंतिम लक्ष्य तो नहीं नहीं ठीक है, मैं कह रहा हूँ, लोग पूछते थे नहीं, वो लोगों के नज़र में दबंग है, पब्लिक के नज़र में नहीं है।
नहीं, मैंने दबंग नहीं कहा। हाँ, आप मानते हैं दबंग है वो? किस मतलब क्या, थोड़ा एक बार बताइए दबंग का डेफिनेशन जब नेताओं के साथ ये टैगलाइन जाता है तो?
लगातार देखिए, लगातार वो जीतते रहे।
हाँ,
Podaiyahat में स्थिति यही है, मैंने अभी भी कहा कि लोग अब तैयार हैं कि कोई दूसरे कैंडिडेट आएंगे, अच्छे कैंडिडेट आएंगे और उनको जिता करके हम लोग भेजेंगे, वो बेहतर काम करेंगे।
कि अगर मांडू या फिर Podaiyahat, अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा को स्वीकार करना होगा किसी एक सीट को या छोड़ना होगा, तो आपको लगता है कौन सी सीट छोड़ेगी?
हम लोग तो मांडू छोड़ सकते हैं, Podaiyahat रखेंगे।
झारखंड मुक्ति मोर्चा के स्तर पर कोई सर्वे Podaiyahat विधानसभा की सीट पर हुई है?
इंटरनल सर्वे हमारी पार्टी ने कराया है, जहां तक हम लोगों को जानकारी है।
जनता का मत जानने के लिए इन दिनों the Fourth Pillar की जनमत यात्रा चल रही है और जनमत यात्रा के इस पड़ाव में इस वक्त हम Podaiyahat विधानसभा की सीट पर हैं। ये ये वो पोड़ैया विधानसभा की सीट है जहां से सूरज मंडल, जिनको कि लालू प्रसाद यादव का शैडो मुख्यमंत्री माना जाता था उनके बिना पर, वे तीन बार यहां से विधायक निर्वाचित हुए, 80 में, 85 में और 90 में। ये वो Podaiyahat की सीट है जहां से प्रदीप यादव पांच बार विधायक निर्वाचित हो चुके हैं अलग अलग पार्टियों पे। ये भी Podaiyahat के इतिहास में बेहद ही दिलचस्प मामला है। कौन कौन सी पार्टी से टिकट उनको मिला? भाजपा से मिला, झारखंड विकास मोर्चा से वे विधायक रहे और अभी तो फिलहाल वे कांग्रेस में हैं, तो संभावना देखनी होगी कि उन्हें टिकट मिलता है या नहीं। Podaiyahat जनरल कैटेगरी की सीट है। उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक ये अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीट हुआ करती थी, लेकिन उसके बाद ये जनरल सीट हो गई। Podaiyahat विधानसभा के थोड़े समीकरणों को आपको समझा दें ताकि इस पूरे बातचीत को समझने में आपको सहूलियतें हों। इस विधानसभा यानी Podaiyahat विधानसभा की सीट पर लगभग तीस प्रतिशत की आबादी, उनतीस तीस प्रतिशत की आबादी आदिवासियों की है, दस प्रतिशत के आसपास की आबादी अल्पसंख्यक यानी मुसलमानों की बताई जाती है। इसके अतिरिक्त यहाँ ब्राह्मण लगभग चार से पाँच प्रतिशत के आसपास हैं, बाकी दलित हैं और अलग-अलग छोटे-छोटे वर्गों में यहाँ पे जातियाँ हैं। तो थोड़ी Podaiyahat के विधानसभा के तमाम राजनीतिक समीकरणों को समझने के लिए कि ज़रूरी है कि यहाँ के पुराने घाघ नेताओं से बातचीत की जाए और इसके लिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए गोड्डा जिला के झारखंड मुक्ति मोर्चा के पूर्व जिलाध्यक्ष और इसके अतिरिक्त गोड्डा जिला के झारखंड मुक्ति मोर्चा के पूर्व जिला सचिव, इसके अतिरिक्त सेक्रेटरी झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय कमेटी के, इसके अतिरिक्त गोड्डा विधानसभा से झारखंड मुक्ति मोर्चा के बैनर तले दो बार चुनाव लड़ चुके प्रेम नंदन मंडल जी हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो इस इंटरव्यू में आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने समय दिया और आपका बहुत स्वागत है।
चलिए, आपको भी धन्यवाद और आपके सभी दर्शकों को भी धन्यवाद, आभार।
जी, एक तो पत्रकार हैं तो सर दो मिनट बोलेंगे। दो मिनट बोलने के क्रम में अपने दर्शकों को हमने समझाने की भरसक कोशिश की कि Podaiyahat का समीकरण क्या है। पांच बार से विधायक हैं प्रदीप यादव और ये बातचीत की शुरुआत ही इस बिना पर हो रही है कि ये खबरें आ रही हैं कि झारखंड मुक्ति मोर्चा Podaiyahat सीट पर अपनी दावेदारी कर रहा है। इसके पीछे कई महत्वपूर्ण कारण कारण गिनाए जा रहे हैं कि गोड्डा जिला का ही एकमात्र सीट है जहां पर लगातार झारखंड मुक्ति मोर्चा चुनाव लड़ती आ रही है। आखिरी बार चुनाव 2019 में यहाँ पे चुनाव लड़ी।
बिल्कुल।
मेरा पहला सवाल प्रेमनंदन जी आपसे यही है कि क्या वाकई झारखंड मुक्ति मोर्चा Podaiyahat की सीट पर अपनी दावेदारी कर रही है, यह जानते हुए कि प्रदीप यादव यहाँ से कांग्रेस के टिकट पर संभावित दावेदार उम्मीदवार दोनों हो सकते
नहीं, दावेदारी Podaiyahat विधानसभा क्षेत्र पर झारखंड मुक्ति मोर्चा हंड्रेड परसेंट कर रही है और झारखंड मुक्ति मोर्चा उसकी तैयारी भी कर रही है।
हैं?
और यह चुनाव झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने पूरे दमखम के साथ लड़ेगी।
हम्म
अब सवाल उठता है कि गठबंधन की सरकार चल रही है, माननीय नेता हम लोगों के आदरणीय hemant soren जी और गठबंधन दलों के नेताओं में क्या बातचीत होगी वो तय उन्हें करना है, लेकिन कार्यकर्ता यहाँ लड़ने के लिए तैयार है और लड़ने की पूरी तैयारी जो होती है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के संगठन ने कर लिया है।
हम्म हम्म। अच्छा, जब हम लोग आज ये बातचीत कर रहे हैं, जब ये बातचीत हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, तब आज ही दुमका में झारखंड मुक्ति मोर्चा की बैठक हुई संथाल परगना प्रमंडल को लेके। एक जानकारी जो आई वो ये थी कि मैया सम्मान योजना को लेके जो यात्राएं निकल रही हैं Kalpana Soren की, उस यात्रा को लेके रोड मैप तैयार करना है। क्या इस बैठक में भी बातचीत हुई Podaiyahat विधानसभा में झारखंड मुक्ति मोर्चा के चुनाव लड़ने को लेकर के?
बिल्कुल चर्चाएं हुई और उन चर्चा के आधार पर जब कल्पना जी का प्रोग्राम जो बन रहा था मैया सम्मान आभार योजना के तहत, तो Podaiyahat में उनका कार्यक्रम भी है, रोड शो वगैरह था।
हम्म, ठीक।
जब कार्यकर्ताओं ने कहा कि वहाँ आम सभा दीजिए, आम सभा का प्रोग्राम होना चाहिए,
हम्म हम्म
तो मंच से जो हमारे शीर्षस्थ नेता थे उन लोगों ने कहा कि Podaiyahat हम छोड़ने नहीं जा रहे हैं, Podaiyahat में उनकी बड़ी सभा होगी और उस समय सभा होगी झारखंड मुक्ति मोर्चा अकेले सभा करेगी, क्योंकि आचार संहिता उस समय लागू हो गया रहेगा।
हम्म।
ये संभावनाएं जताई गई। तो आप समझ सकते हैं अभी तो गठबंधन की सरकार चल रही है, तो ये तो कोई सीट डिक्लेयर हुआ नहीं है, सीटिंग छोड़ करके और कोई डिक्लेयर हुआ नहीं है, तो इस तरह से कोई कुछ बोलते नहीं है।
हम्म। ठीक बात।
लेकिन हम लोग कार्यकर्ता होने के नाते उस इशारे को हम लोग समझ रहे हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, आप ये कह रहे हैं कि Podaiyahat में झारखंड मुक्ति मोर्चा दावेदारी कर रही है। प्रदीप यादव एक तरह से झारखंड के बड़े नेता माने जाते हैं। गोड्डा लोकसभा सीट से वे भाजपा के टिकट पर पहली बार सांसद निर्वाचित हुए।
जी।
2000 और 2005 में झारखंड के खास सीट पर, खास करके Podaiyahat में वे भाजपा के ही टिकट पर दो बार विधायक चुने गए। फिर 9, 14, 19 उन्होंने झारखंड विकास मोर्चा के टिकट पर चुनाव लड़ा। अब वे कांग्रेस में आ गए और कहा जा रहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी के वे बेहद करीब हैं। शायद उनके प्रभाव को झारखंड के वोटरों ने, झारखंड के दर्शकों ने तब समझा जब दीपिका पांडे को टिकट मिला और इनके कार्यकर्ताओं के सड़क पर उतरने के कारण दीपिका पांडे से टिकट वापस लेकर प्रदीप यादव को टिकट दिया गया। आपको वाकई लगता है कि प्रदीप यादव जैसे एक पॉलिटिकल एसेट्स को किसी भी कीमत पे कांग्रेस वहां छोड़ना चाहेगी और झारखंड मुक्ति मोर्चा वहां एडजस्ट कर पाएगी?
आदरणीय राहुल जी चाहे आदरणीय खड़गे जी प्रदीप यादव जी को अपने दल के बड़े नेता समझते होंगे, बड़ा एसेट समझ रहे होंगे, कांग्रेस का संथाल परगना में उनको एक अच्छा एसेट समझ रहे होंगे।
ठीक।
लेकिन सवाल यह उठता है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा संथाल परगना में और सीटों पर लड़ना चाह रही है।
हम्म।
आज के दुमका के बैठक में यह बात हुई है।
हम्म।
तो उस स्थिति में अब कांग्रेस का एसेट कौन है? झारखंड मुक्ति मोर्चा का भी एसेट तो Podaiyahat के कार्यकर्ता रहे हैं।
हम्म।
शिबू सोरेन जी का जब आंदोलन इस इलाके में शुरू हुआ तो यही Podaiyahat की धरती है जहां से शिबू सोरेन जी ने अपने आंदोलन का शुरुआत किया था।
हम्म। हम्म।
आज वो उर्वरक शक्ति Podaiyahat में है और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता उस उर्वरा से ओतप्रोत है।
हम्म। हम्म।
इसलिए किसी भी स्थिति में हमको नहीं लगता है कि माननीय hemant soren जी और हमारे शीर्षस्थ नेता Podaiyahat कभी दूसरे के खाते में जाने देंगे।
2005 के बाद अभी तक यहाँ जेएमएम नहीं जीत पाई है। कैसे कॉन्फिडेंस आ रहा है कि जेएमएम सिर्फ आदिवासी वोटरों के सहारे वहाँ जीत पाएगी? अगर आप देखें तो 2019 में भी चालीस हज़ार के आसपास तो वोट है, लेकिन इससे ज़्यादा वोट बढ़ नहीं पा रहा है। यानी कि आदिवासी आपको वोट तो करते हैं, लेकिन इसके बाद वहाँ पे जो अन्य समाज है वे झारखंड मुक्ति मोर्चा के कैंडिडेट को वोट नहीं करते, वो प्रदीप यादव की तरफ शिफ्ट होते हैं।
ये आपका कहना बिल्कुल जो आप देख रहे हैं, जो आंकड़ा आया है पिछले दिनों, उस आधार पर आपका प्रश्न काफ़ी सही है।
हम्म,
लेकिन मैं आज के समय की बात करूं तो आज मुस्लिम मतदाता, ट्राइबल को आप तो छोड़ दीजिए, ट्राइबल तो आज एक पैर पर एक दिमाग से केवल और केवल हेमंत सोरेन जी, शिबू सोरेन जी और झारखंड मुक्ति मोर्चा को वोट करने के लिए तैयार है।
हम्म,
उसमें कोई भी थोड़ा सा भी लेकिन परंतु बट what करना चाहेगा तो नहीं चलेगा। इस बात को पूरे प्रदेश की जनता स्वीकार करती है। दूसरा है जो माइनॉरिटी है, जिसको अभी आपने कहा कि टेन परसेंट है, हम लोग कभी टेन ट्वेल्व बोलते हैं, दो सौ दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के बाद तो कोई सेंसस हुआ नहीं है।
हम्म, हम्म, ठीक, हम्म,
तो उस आधार पर आज अगर वो माइनॉरिटी वोटर्स है, वो माइनॉरिटी वोटर्स राज्य में केवल और केवल हेमंत जी को पसंद कर रहे हैं और हेमंत जी के तरफ ही लोग रहेंगे। जब केंद्र का चुनाव हो रहा था, लोकसभा का चुनाव हो रहा था, तो वहाँ राहुल जी को लोग पसंद कर रहे थे।
हम्म, हम्म,
लेकिन स्टेट का जब चुनाव होगा, झारखंड का विधानसभा का चुनाव, तो वहाँ वो केवल और केवल हेमंत जी को मानने के लिए तैयार हैं।
हम्म,
तो एक तो वोट वहाँ बढ़ा उस आधार पर।
ठीक बात,
पिछले दिनों जो उम्मीदवार जो यहाँ से होते रहे, जैसे आपने प्रशांत जी का नाम लिया, आप सूरज मंडल जी का आप नाम लिए, तो यहाँ पंद्रह से सत्रह परसेंट वोटर जो है वो वैश्य समुदाय का वोटर है।
हम्म, जी, हम्म, हम्म,
वो जब जब सूरज मंडल लड़ते रहे, वो सारा वोट सत्रह परसेंट पंद्रह परसेंट जो भी हुए, वो वोट सूरज मंडल जी को मिलता रहा, वो वोट प्रशांत मंडल जी को मिलता रहा।
हम्म, हम्म,
वही वोट आज भाजपा में शिफ्ट किया है।
हम्म,
अगर उस टाइप के कोई उम्मीदवार होंगे तो वह वोटर्स पुनः झारखंड मुक्ति मोर्चा में शिफ्ट करेंगे।
हम्म,
उसके अलावे मैं इसलिए इस आपके प्रश्न का मैं जवाब दे रहा हूं कि आपने कहा कि किस आधार पर आप जीतेंगे या क्या आपका स्ट्रेटजी है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अभी मैया सम्मान योजना, बिजली बिल की माफ़ी, रोजगार सृजन, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, तमाम योजनाएं जो चल रही हैं, उन योजनाओं से जो लाभ लोगों ने लिया है, चाहे वह किसी भी पार्टी का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी संप्रदाय से हो, उससे हम लोगों को लगता है ten to twenty percent voters हमारा भी बढ़ा है।
हम्म, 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 ये स्विंग वोटर्स होंगे।
ये स्विंग वोटर है। और वो केवल जानता है किसने दिया, हेमंत जी ने दिया।
हम्म।
किसने दिया? झारखंड मुक्ति मोर्चा ने दिया। वो कोई गठबंधन का नाम लेने के लिए कोई पब्लिक तैयार नहीं है। आप तो जाते हैं, गांव में भी जाते हैं, आप गांव की जनता से भी पूछ सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम जोड़ते हैं तो अभी के समय में मैं उम्मीद करता हूं कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के पक्ष में Podaiyahat में 60% मतदाता आज के समय में है।
हम्म।
और पिछले इतने दिनों से 25 वर्षों तक आपने कहा कि प्रदीप जी शासन किया, ठीक है, वो जीतते रहे हैं, तो इतने दिनों में एंटी इनकम्बेंसी भी काफ़ी होता है।
बिल्कुल। नहीं, मैं उसी सवाल पर अब आता हूँ कि लगातार लगातार नहीं, एक बार अगर आप प्रशांत मंडल को 2003 वाले उपचुनाव को अगर छोड़ दें तो 2000, 2005, 9, 14, 19 लगातार पांच बार विधायक हैं।
आज
क्यों ऐसा लग रहा है कि इस बार कई लोग ये कह रहे हैं कि एंटी इनकम्बेंसी प्रदीप यादव, जैसा आपने भी कहा कि एंटी इनकम्बेंसी प्रदीप यादव के खिलाफ है, अगर इतनी ही एंटी इनकम्बेंसी उनके खिलाफ है, अगर वाकई उनकी स्वीकार्यता कम हुई है, तो एक बात बताइए कि इतने ठीक-ठाक मार्जिन से भी चुनाव कैसे जीत रहे हैं लगातार? ये सही बात है कि लोकसभा चुनाव में nishikant dubey भाजपा प्रत्याशी वहां से साढ़े नौ हज़ार का वोट लेके आए हैं, साढ़े नौ हज़ार का लीड लेके आए हैं, लेकिन लगातार अपनी जीत को कंटिन्यूटी में रखना ये कोई आम बात नहीं है। आप एंटी इनकम्बेंसी की बात और उनकी लगातार कंटिन्यूटी जीत की, आप इसको कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, चुनाव छल बल कल से जीता जाता है।
आप ये आरोप उन पर लगा रहे हैं?
मैं, आप आरोप मान लें या ये सच्चाई है, आरोप माने या ना माने, चुनाव केवल सीधे आप चले गए, भाषण दे दिए, चले आए, सरकार की योजनाओं को आप बता दिए और आपको वोट दे दिया, ये आज की जनता वोट नहीं करती है।
हाँ।
इस तरह से चुनाव जीतने के लिए कई तरह के हथकंडे अपनाने पड़ते हैं। मैं खुलेआम आपके इससे बोल रहा हूँ।
हम्म।
तो जो प्रत्याशी रहे हैं, जो प्रदीप यादव के खिलाफ आए, चाहे झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रत्याशी हों, चाहे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हों, वो प्रत्याशी उनके आ, क्या कह सकते हैं उनको, उनके खिलाफ लड़ने के लिए उस ढंग से तैयार नहीं थे और जिस तरह से लास्ट में ए एन के एन प्रकार वो चुनाव जीत जाते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म। अंततः सरकार बनाना ही तो लक्ष्य है, और Podaiyahat की सीट वो गठबंधन की सीट से ही भले क्यों ना हो, लेकिन जीतना वहां सबसे ज्यादा अनिवार्य है।
बिल्कुल।
तो जेएमएम जीती नहीं है वहां पे, जबकि वहां उनके कैंडिडेट रहे हैं, प्रदीप यादव वहां से जीते हैं। क्या लग रहा है सरकार बनाना महत्वपूर्ण होगा hemant soren के लिए या झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए, या फिर एक सीट के लिए जीत पैदा करना, लड़ाई पैदा करना?
नहीं, मैं तो मैं जिस स्तर का लीडर हूँ, मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि आदरणीय हेमंत जी क्या करेंगे, लेकिन हम लोग पूर्णतः विश्वास के साथ आपको कह सकते हैं कि Podaiyahat सीट वह लड़ेंगे, छोड़ेंगे नहीं, और उनको पूर्ण विश्वास है कि Podaiyahat से मेरा लोग जीत करके आएगा।
जी, हम्म।
आप पिछली बात दोहरा रहे हैं कि आपकी स्थिति अच्छी नहीं रही, फिर क्यों प्रदीप जी जैसे दबंग नेता को वो छोड़ देंगे, अंतिम लक्ष्य तो नहीं नहीं ठीक है, मैं कह रहा हूँ, लोग पूछते थे नहीं, वो लोगों के नज़र में दबंग है, पब्लिक के नज़र में नहीं है।
हम्म। नहीं, मैंने दबंग नहीं कहा। हम्म, हाँ, आप मानते हैं दबंग है वो? किस मतलब क्या, थोड़ा एक बार बताइए दबंग का डेफिनेशन जब नेताओं के साथ ये टैगलाइन जाता है तो?
लगातार देखिए, लगातार वो जीतते रहे, लगातार जीतते रहे तो नहीं, लगातार जब जो जीतते हैं तो उसको बड़े लीडर लोग मानते हैं, नहीं तो बाहर में बैठे हुए लोगों को तो पता नहीं है कि Podaiyahat की आंतरिक स्थिति क्या है।
हाँ, तो वो तो सीपी सिंह भी जीतते हैं रांची से लगातार। ठीक,
आप जब घूमेंगे Podaiyahat के गांव को, पब्लिक का मत जानेंगे तब ना समझ में आएगा कि उनके प्रति क्या है लोगों में।
तो थोड़ा बताइए हमारे दर्शकों को क्या चल रहा है Podaiyahat.
लेकिन नहीं, Podaiyahat में स्थिति यही है, मैंने अभी भी कहा कि लोग अब तैयार हैं कि कोई दूसरे कैंडिडेट आएंगे, अच्छे कैंडिडेट आएंगे और उनको जिता करके हम लोग भेजेंगे, वो बेहतर काम करेगा।
तो प्रदीप यादव के इतर अगर मान लीजिए कि ठीक है कांग्रेस ही ये तय करती है कि आप लोकसभा चुनाव में प्रदीप यादव को टिकट दिया गया, दीपिका पांडे का टिकट काट करके, अगर ये कांग्रेस प्लान करती है कि हम किसी दूसरे कैंडिडेट को देंगे, तब झारखंड मुक्ति मोर्चा इस बात को स्वीकार करेगी कि ठीक है प्रदीप यादव के अलावा कोई दूसरा कैंडिडेट?
नहीं, अंततः तो मैं इस सवाल पर यही बात बोलूँगा, झारखंड मुक्ति मोर्चा अगर हमारे नेता तय कर देंगे कि गठबंधन से वही उम्मीदवार हों या दूसरे उम्मीदवार होंगे, तो हम लोग पार्टी के सच्चे सिपाही हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
हम अपने पार्टी के आला कमान के आदेश के तहत ही चलेंगे, हम जरा सा भी उसमें इधर उधर नहीं कर सकते। लेकिन हम पार्टी का संगठन का काम करते रहते हैं।
हम्म।
हम लोग तो हैं तीसों दिन चौबीसों घंटा काम करने वाले लोग हैं संगठन का, और उसी अनुरूप हम संगठन बना भी रहे हैं।
हम्म।
संगठन हम लोगों का मजबूत भी है। हमने पंचायत कमेटी तक बनाया, हम लोगों ने बूथ कमेटी हमारा बन करके तैयार है।
हम्म।
हमारा जितना वर्ग संगठन है, आनुषांगिक इकाई है, सब काम करने के लिए तैयार है, काम कर भी रहा है क्षेत्र में।
हम्म।
तो हमारी तैयारी है और आप समझ सकते हैं, नेता हमारे निर्देश देते हैं संगठन में कोई कमी नहीं होनी चाहिए और वो संगठन बन रहा है।
अच्छा, आप बताइए, आप बारह साल जिलाध्यक्ष रहे हैं झारखंड मुक्ति मोर्चा के, तो संगठन के स्तर पर जब काम हो रहा होता है तब क्या ये बात शीर्ष नेतृत्व तक भी, झारखंड मुक्ति मोर्चा के शीर्ष नेतृत्व तक, महासचिव तक ये बात जाती है कि गोड्डा जिला में अभी जो तीन सीटें हैं, एक तरफ से अगर आप उठाइए उधर से तो महागामा, इसके बाद फिर गोड्डा विधानसभा, इसके बाद फिर Podaiyahat विधानसभा, इन तीनों विधानसभा में भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक नहीं है। एक तरह से गोड्डा जिला में ही किसी भी एक सीट पर आपका संगठन तो भले ही हो और संगठन के भरोसे कांग्रेस के विधायकों को लीड तो मिल जाती है, लेकिन आपके एक भी विधायक नहीं, तो क्या इस बात की चिंता शीर्ष नेतृत्व तक होती भी है या फिर लगता है कि नहीं गठबंधन है, चलो जीत के आना है, मुख्यमंत्री बनना है या सरकार बनाना है?
नहीं नहीं, शीर्ष शीर्ष नेतृत्व तक इसकी चिंता होती है, इस पर गहन अध्ययन किया जाता है, समीक्षा होती है, लेकिन फिर भी है कि गठबंधन के तहत सरकार चल रही है और हेमंत जी ने गठबंधन धर्म को निभाया है, अभी तक अच्छे ढंग से निभाया है।
हम्म। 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 हम्म।
अभी हेमंत जी को ये पता है, आज भी विनोद पांडे जी बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि हम भली भांति समझ रहे हैं कि इस बार वोट प्रतिशत हमारा काफ़ी बढ़ेगा, बावजूद भी हम गठबंधन धर्म का पालन करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तो सवाल उठता है कि सीट शेयरिंग की जब बात आएगी तो एक एक सीट पर बात होगी और एक एक सीट पर अब नेता क्या करेंगे, लेकिन कार्यकर्ता तैयार है।
हम्म। अच्छा, एक बात बताइए, जैसा कि भारतीय जनता पार्टी ने हाल के दिनों में पूरे सीट्स पर इक्यासी विधानसभा पर रायशुमारी करा है, कांग्रेस पार्टी में भी रायशुमारी हुई, क्या Podaiyahat सीट पर कुछ इस तरह की रायशुमारी पार्टी के स्तर पे या कुछ आंतरिक सर्वेक्षण जिसकी जानकारी अगर संभवतः आपको हो, क्या कुछ इस तरह की चीजें हुई हैं क्या Podaiyahat विधानसभा की सीट?
नहीं, हमने चूंकि हम
आप पार्टी के नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, इसलिए मैं ये बात आपसे पूछ
नहीं, मैं मैं देखिए वो तो कांग्रेस पार्टी की बात है, मैं तो कांग्रेस पार्टी के इंटरनल बातों को तो नहीं जानता हूँ, लेकिन
हाँ, नहीं, मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा से, झारखंड मुक्ति मोर्चा के स्तर पर कोई सर्वे Podaiyahat विधानसभा की सीट पर हुई है?
इंटरनल सर्वे हमारी पार्टी ने कराया है जहाँ तक हम लोगों को जानकारी है, लेकिन वो सर्वे क्या कराए हैं नहीं कराए हैं ये कार्यकर्ताओं को उसकी भनक तक उन्होंने लगने नहीं दिया है। लेकिन हम लोग जब कभी बात करते हैं तो बोले हैं कि इंटरनल सर्वे हमारा हो गया है, सर्वे रिपोर्ट आ चुका है।
अब इंटरनली ये बात कहा गया आंतरिक तौर पे कि Podaiyahat सीट पर खुद Kalpana Soren बहुत इंटरेस्टेड हैं। उन्होंने कहा है कि चूंकि हमारे यहाँ पे संगठन भी है और हमारे यहाँ वोटर्स भी हैं तो इस सीट को हम छोड़ेंगे नहीं। क्या वाकई इस बात में Kalpana Soren की इस कहन में वाकई कोई सत्यता है या फिर एक भ्रम फैलाया गया कि नहीं Kalpana Soren ने ये बात कही? वाकई ये बात सत्य है कि Kalpana Soren ने अपने स्तर पे ये बात कही है वहाँ के कार्यकर्ताओं को?
बिल्कुल, उनकी सभा हो रही थी Podaiyahat के सुग्गा बथान मैदान में, और उसके पहले एक सभा उनकी हुई थी गांधी ग्राम में।
हम्म। हम्म।
तो गांधी ग्राम की सभा में भीड़ नहीं जुट पाया था, या तो तैयारी नहीं हो पाई थी या जगह हम लोगों से पूछ करके नहीं लिया गया था।
हम्म।
सुग्गा बथान में जब मीटिंग हो रही थी तो सुग्गा बथान का जो भीड़ था, जो ट्राइब्स जमा हुए थे, वो भीड़ देख करके वो इतनी उत्साहित थी जिसको हम शब्दों में बयां नहीं कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने अपने बाबा के दिनों को याद किया कि यही वो गढ़ है, और सचमुच में वही वो गढ़ है आज भी जहां डैम को लेकर के आंदोलन हुआ है।
हम्म।
आज भी, आज भी बाईस पंचायत के लोगों को हम लोगों ने आज से एक सप्ताह पहले वहां बैठाया था। nishikant dubey जी बोलते हैं वहाँ डैम बनेगा, और उसी डैम नहीं बनने के विरुद्ध में झारखंड मुक्ति मोर्चा यहाँ संगठित हुआ था उन दिनों, चौहत्तर के दिनों में।
हम्म।
और उस दिन जब उस भीड़ को उन्होंने देख, वो देखी तो उन्होंने कहा कि सचमुच Podaiyahat में हमारा संगठन है और हम Podaiyahat के प्रति हमेशा सोचते रहेंगे, ये उन्होंने कहा था मुझसे।
आदिवासी कम्युनिटी वहां सबसे ज़्यादा प्रभावी और दूसरा प्रभावी मतदाता वर्ग यादव है।
जी।
तो ये सहूलियतें होती हैं वहां पे कि अगर कोई यादव कम्युनिटी से आता हो तो एक बड़ा वोट बैंक जो है वो उनकी तरफ शिफ्ट होता है। झारखंड विकास मोर्चा में होते हुए भी आदिवासियों ने उन्हें ठीक ठाक सपोर्ट किया प्रदीप यादव को। इसके साथ एक यादव कम्युनिटी के लोगों ने उनको ठीक ठाक सपोर्ट किया है। इस बार की स्थिति क्या है? अगर आप आपने जैसा कहा कि वैश्य समुदाय से वहां आए, जैसे प्रशांत मंडल रहे हैं, सूरज मंडल रहे हैं, तो अगर मंडल समाज से या वैश्य समाज से अगर कोई आए तो उसको ठीक ठाक वोट मिलेगा।
सूरज मंडल जी रहे हैं।
कैसे मिलेगा? आदिवासी के बाद जो सबसे बड़ा प्रभावी मतदाता वर्ग है वो तो यादव है। तो लोग वहां उम्मीद कर रहे हैं या पार्टी भी इस स्तर पे देख रही हो कि अगर यादव कम्युनिटी का कोई आदमी आता हो तो मे बी उसको ज़्यादा रीच मिल पाए, ज़्यादा वोट मिल पाए बनिस्बत की वैश्य कम्युनिटी से आने वाले नेता को।
नहीं, आप झारखंड मुक्ति मोर्चा की बात कर रहे हैं कि उससे कोई ज़्यादा उम्मीदवार आए।
जी। जी।
मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि अभी प्रदीप यादव के पैरेलल में कोई यादव Podaiyahat विधानसभा में किसी भी दल से आएगा तो यादव मतदाता सेवेंटी परसेंट वो प्रदीप यादव को ही वोट कास्ट करेगा।
हम्म। हम्म।
ये हम लोग क्षेत्र की स्थिति को देख करके आपको बता रहे हैं।
किस आधार पे आप ये बात करें?
वो उनको लीडर मानते हैं उनके कास्ट के लोग।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि Podaiyahat का जो यादव समाज है वो प्रदीप यादव को अपना नेता स्वीकार करता है।
जी हाँ, नेता स्वीकार करता है।
ठीक।
लेकिन वहीं दूसरे कम्युनिटी के जो लोग हैं वो उन्हें आज के समय में नेता स्वीकार करने के लिए इंटरनली तैयार नहीं है।
हम्म। इंटरनली तैयार नहीं,
हाँ, एक्सपोज नहीं होते हैं।
वजह इसके पीछे?
अ, फिर वही बात आएगी। अभी तो अ, अब सिटिंग एमएलए हैं, लोगों को फिर लगता है कि इतनी बार जीत गए, हो सकता है आगे वही जीत जाएं, तो फिर अ, क्यों किसी तरह की बात हो।
हम्म। हम्म।
चलिए,
आपकी बातचीत और आपके शब्दों के संचयन से ऐसा लग रहा है कि आप स्थानीय विधायक से बहुत खुश नहीं हैं। मतलब क्या वाकई ऐसी ऐसी बात है या फिर किसी बात को लेकर नाराजगी है?
नहीं, हम व्यक्तिगत कोई नाराज़गी नहीं है।
हाँ।
पिछले लोकसभा चुनाव में
राजनीतिक स्तर पर अगर कोई नाराजगी है
नहीं, राजनीतिक स्तर पर भी कोई नाराज़गी नहीं है। वो अपने दल का काम करते हैं, मैं अपने दल का काम करता हूँ।
हम्म।
और हर कार्यकर्ता को जो राजनीति सही में करता है उनको निश्चित तौर पर महत्वाकांक्षा होना चाहिए।
हम्म।
अगर महत्वाकांक्षा नहीं होगा तो वो काम आगे बढ़ कर के नहीं कर सकते हैं।
हम्म। hemant soren तो मंच पे कहते हैं कि निस्वार्थ भाव से काम कीजिए।
नहीं, न, नि, वो निस्वार्थ ही है, ये नहीं है कि मैंने ये नहीं कहा आपको।
हम्म।
hemant soren जी के दिल में भी इच्छा है ना, अभी आपने कहा कि ओवरऑल वो चाहते हैं कि सरकार हमारी बने, तो ओवरऑल हम लोग भी चाहते हैं कि हमारा एमएलए बने।
हम्म। हम्म।
अब वो ठीक है, उनका मैंने पहले भी कहा कि वो तय कर देंगे यही उम्मीदवार होगा, तो फिर हम लोग एक कदम पीछे होने वाले नहीं हैं फिर।
मतलब जब तक सीट शेयरिंग, मतलब जब तक सीट शेयरिंग का मामला फाइनल नहीं हो जाता है तब तक झारखंड मुक्ति मोर्चा भी इस सीट पर, Podaiyahat सीट पर दावेदारी करेगी।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
मैं एक बार आपसे जानना चाहता हूं कि अगर मांडू या फिर Podaiyahat, अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा को स्वीकार करना होगा किसी एक सीट को या छोड़ना होगा, तो आपको लगता है कौन सी सीट छोड़ेगी?
हम लोग तो मांडू छोड़ सकते हैं, Podaiyahat रखेंगे।
<laughs> ये इस सवाल का जवाब आप ये नहीं कह रहे हैं कि ये केंद्रीय स्तर पर नेता तय करेंगे।
नहीं तो वो तो तय वही करेंगे।
हाँ।
आप, आपका प्रश्न है कि वो अगर छोड़ने की नौबत आएगी तो कौन सा छोड़ेंगे, तो हम उसका जवाब दे रहे हैं, वो तो तय उनको करना है।
हम्म। हाँ। अब मांडू के कोई, अब मांडू के कोई झारखंड मुक्ति मोर्चा के पूर्व जिला अध्यक्ष हो तो वो तो कहें कि भाई Podaiyahat छोड़ दे, मांडू रख लें।
हम लोग नहीं, वो, वो भी कहना ही चाहिए उनको, लेकिन तय करना है ओवरऑल हमारे शीर्ष नेता को ही तय करना है।
हाँ। हम्म।
वहाँ हमारा कुछ नहीं चलना है, हमारे जैसे कार्यकर्ताओं का कुछ नहीं चलना है, और उनके आदेश का अक्षर से पालन भी होगा।
हम्म। हम्म।
ये मैं बार बार दोहरा रहा हूँ उन बातों को।
हम्म।
लेकिन हम लोग आशान्वित हैं, हम लोग तैयारी कर रहे हैं कि Podaiyahat झारखंड मुक्ति मोर्चा को लड़ना है।
अब मेरे आखिरी दो सवाल हैं। एक सवाल तो पहला ये कि क्या चूंकि सीट शेयरिंग का मामला बहुत जल्दी फाइनल होने वाला है, भारतीय जनता पार्टी भी बहुत जल्दी अपने कैंडिडेट की घोषणा करने जा रही है, संभवतः पाँच से दस के बीच में पहली लिस्ट आ जाएगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा कांग्रेस भी लगातार तैयारियां कर रही है। क्या राजधानी रांची से आ, किसी बड़े नेताओं का आवागमन हाल के दिनों में Podaiyahat में हुआ है, बैठकी हुई है, वहाँ के जो कैडर हैं उनसे बातचीत हुई है, कुछ इस तरह के मामले हुए हैं झारखंड मुक्ति मोर्चा से, ताकि उसको एक साइन के तौर पर देखा जाए कि वाकई झारखंड मुक्ति मोर्चा बहुत तैयारी कर रही है Podaiyahat में, कुछ ऐसे संकेत हमें मिले?
नहीं, बराबर कहा जा रहा है कि आप
हाँ, ये तो आप लोग कर रहे हैं, मतलब
नहीं नहीं, वो प्रदेश से कहा जा रहा है कि आप लोगों ने बूथ कमेटी अभी तक नहीं बनाया, आप लोगों का वर्ग संगठन अभी काम नहीं कर रहा है ढंग से, चुनाव नज़दीक है।
हाँ। हम्म। हम्म।
आज भी कहा है, चुनाव के चंद दिन बाकी रह गए हैं
हम्म।
और आप लोगों ने अभी उस ढंग से काम नहीं किया। आज तो अटेंडेंस लिया जा रहा था कि जिला कमेटी के लोग कितने आ गए, खड़ा होइए, कौन नहीं आया, क्यों नहीं आया। तो हम लोग इसको संकेत के रूप में समझते हैं।
ये एक सांकेतिक तौर पर आपको लग रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा तैयारी कर रही है।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल।
अगर प्रदीप यादव को फिर से साझा उम्मीदवार घोषित किया जाता है तो जाहिर है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा का कोई कोई कार्य कोई कैंडिडेट नहीं होगा, जैसा कि 2019 तक होता आया है लगातार। हर चुनाव में यहाँ से झारखंड मुक्ति मोर्चा चुनाव लड़ी है। संभवतः बहुत वर्षों बाद ऐसा होगा कि अगर साझा प्रत्याशी होंगे प्रदीप यादव तो उनके खिलाफ झारखंड मुक्ति मोर्चा का कोई कार्यकर्ता या कोई कैंडिडेट नहीं होगा।
बिल्कुल।
मैं आ, समझना चाहता हूं कि जब एकदम शीट शेयरिंग के पहले इस तरह की दावेदारी अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा की Podaiyahat पर है, तो अगर प्रदीप यादव साझेदार हों, प्रत्याशी हों, तो क्या वाकई इतनी ही तत्परता के साथ उनके पक्ष में आप लोग वोट मांगेंगे या फिर झारखंड मुक्ति मोर्चा के कैडर वाकई नाराज होंगे कि नहीं भाई सपोर्ट नहीं करना?
झारखंड मुक्ति मोर्चा का देखिए, झारखंड मुक्ति मोर्चा कार्यकर्ता बेस पार्टी है और झारखंड मुक्ति मोर्चा कार्यकर्ता बेस पार्टी होने के नाते जब जब वह वोट शिफ्ट कराना चाहे हैं, वोट शिफ्ट हुआ है।
हाँ। हम्म।
कांग्रेस पार्टी अपने वोट को शिफ्ट नहीं करा सकती है। झारखंड मुक्ति मोर्चा का लाभ कांग्रेस को मिलते रहा है, लेकिन कई एक सीटों पर कांग्रेस का लाभ झारखंड मुक्ति मोर्चा को नहीं मिलता है।
हम्म।
तो आपका जो सवाल है कि आप जब इतने एग्रेसिव हो जाइएगा, जब आप पूरे चुनाव की तैयारी और लड़ने के मूड में आ जाइएगा और वहां अगर गठबंधन हो जाएगा, JMM के उम्मीदवार नहीं होंगे, तो क्या वोट उधर जाएगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
झारखंड मुक्ति मोर्चा कार्यकर्ता बेस पार्टी है और आला कमान का आदेश एक एक कार्यकर्ता मानता है, उसमें फिर if but लेकिन परंतु कहीं नहीं होगा और वैसा होगा तो फिर जैसा है वो काम करेगा।
चलिए, मुझे लगता है कि Podaiyahat के राजनीतिक समीकरणों पर हम लोगों ने ठीक ठाक बातचीत की है। आ, अभी और भी तमाम समीकरण बनने हैं, शीट शेयरिंग का मामला अभी शुरू भी नहीं हुआ है, हालांकि बात अपने अपने स्तरों पर चल रही है, लेकिन स्थितियां ये है कि Podaiyahat की सीट पर लगातार भाजपा भी तैयारी कर रही है, कई सारे दावेदार हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा से भी कई दावेदार हैं, इसके अतिरिक्त कांग्रेस से तो प्रदीप यादव दावेदार हैं ही। अब देखना होगा कि Podaiyahat की सीट यहाँ पर मुझे लगता है कई वर्षों से, कई चुनाव से यहाँ पे कांग्रेस का कोई उम्मीदवार नहीं जीत पाया है।
जी नहीं, नहीं,
आखिरी बार कौन जीते थे कांग्रेस से Podaiyahat से?
आ, वो आपने जब रिजर्व सीट की बात कही आप, बस बस अस्सी से तो हम लोग एक्टिव हैं पॉलिटिक्स में, और अस्सी से हमने अस्सी में सूरज मंडल जी जीते, पचासी में सूरज मंडल, नब्बे में सूरज मंडल, फिर प्रशांत मंडल, Pradeep यादव, तो कांग्रेस तो रहा ही नहीं।
उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच। हम्म। अस्सी में सूरज मंडल, पचासी में सूरज मंडल, नब्बे में सूरज मंडल, बिरानवे में प्रशांत मंडल, दो हज़ार में प्रदीप यादव, दो हज़ार, हाँ।
तपेश्वर मंडल जी हुआ करते थे, वो कांग्रेस से लड़े थे।
हम्म। हम्म।
जगदीश नारायण मंडल जी कांग्रेस से लड़, नहीं पहले सांसद थे, उसके बाद फिर हाँ जगदीश नारायण मंडल जी पचासी का चुनाव कांग्रेस से लड़े वो, और पचासी में सूरज मंडल जी जीत गए, जगदीश नारायण मंडल जी हार गए।
जो बाद में गोड्डा के सांसद भी हुए। हम्म। जगदीश नारायण। हम्म। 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 जी।
तो यहाँ कांग्रेस का कोई जनाधार, कोई संगठन नहीं रहा। माइनस प्रदीप यादव कर दिया जाए या जब प्रदीप जी आए उसके पहले का आप देख लें तो कांग्रेस का आपको नामो निशान नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
केवल एकाध लोग जो स्वतंत्रता आंदोलन के समय के लोग जिंदा होंगे वही कांग्रेसी थे।
चलिए, तो ये तमाम समीकरण Podaiyahat विधानसभा सीट को लेकर के है। तो ये भी देखना दिलचस्प होगा कि 1980 के बाद से जिस सीट पर 1980 के बाद से लेकर 2019 तक जिस सीट पर कभी कांग्रेस के कैंडिडेट जीत नहीं सके, क्या उस सीट पर वाकई इस बार साझा प्रत्याशी के तौर पर प्रदीप यादव होंगे या नहीं होंगे? अगर नहीं होंगे तब भी यह सीट वाकई पूरे राज्य में चर्चा की विषय बनी रहेगी, क्योंकि इस सीट पर ऐसा संभवतः 2000 के बाद ये पहला चुनाव होगा जब प्रदीप यादव बहुत एक्टिव नहीं होंगे। देखना होगा कि क्या यह सीट झारखंड मुक्ति मोर्चा को जाती है। हम लगातार Podaiyahat के अलग अलग प्रखंडों में, अलग अलग पंचायतों में दौरा कर रहे हैं, जनमत संग्रह कर रहे हैं, लोगों से उनकी ओपिनियन जान रहे हैं, सरकार के कामकाज पर उनका रिमार्क जान रहे हैं और इन सब के क्रम में बातचीत भी तमाम नेताओं से होती रहती है। और इसी क्रम में आज हमने बातचीत की प्रेम नंदन मंडल जी से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका समय देने।
आपको भी धन्यवाद।